So SOSE Learners, अब आपने वीडियो पर क्लिक कर ही दिया है तो सीखते हैं हम elimination method linear equation in two variables का चैप्टर थ्री है। तो स्टार्ट करते हैं टाइम वेस्ट ना करते हुए। Elimination Method का मतलब देखो, एलिमिनेशन का मतलब क्या है? एलिमिनेट। एलिमिनेट मतलब कि इन्हें हमें हमें एलिमिनेट करना है इन दोनों में से किसी को भी। अब एलिमिनेट कैसे करेंगे जब ये सेम होंगे, ठीक है। अब सेम कैसे होंगे, देखिए यहाँ पर हमने इसको, हमें अभी क्या करना पड़ेगा, इसे सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, है ना, जब ये एलिमिनेट हो सकता है, क्योंकि सब्ट्रैक्ट करने से ही जीरो आएगा। अब देखो ये थ्री है और ये फोर है, एलिमिनेट नहीं हो सकता, है ना, और ये टू है और ये थ्री है, ये भी एलिमिनेट नहीं हो सकता। तो इन दोनों में से एलिमिनेट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले इन्हें इक्वेशन वन मान लो और इक्वेशन टू मान लो इसको, ठीक है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई एलसीएम क्या आएगा इसका, देखो तीन और दो, दो और तीन का एलसीएम क्या आता है, छह आता है, जाहिर सी बात है। तो हम क्या करते हैं, एलसीएम छह बना लेते हैं इनको दोनों को, ठीक है। किस तरीके से बनेगा, तो हम क्या करेंगे, first multiply equation one by three and multiply and equation two by two, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ पर एक दूसरे को मल्टीप्लाई कर दिया यहाँ पर, ठीक है। तो अब देखिए हमने इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया है, पूरी पूरी इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई, ठीक है। जब हम इसे थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे और इस वाली को हमें क्या करना है, टू से पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई करना है। तो किस तरीके से बनेगी हमारी ये इक्वेशन, ठीक है। <clears throat> देखो थ्री की इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बनेगा, ये सिक्स एक्स, फिर ये प्लस तीन तिया नौ वाई बराबर बारह तिया छत्तीस, ये आ गया। और तीन दूनी छह एक्स प्लस तीन चौक बारह वाई बराबर दो, अरे यार मैं क्या कर रहा हूं ये, हाँ तीन दूनी छह हो गया ये, छह एक्स और यहां पर दो चौक आठ हो गया, प्लस में आठ वाई बराबर चौदह दूनी अट्ठाईस, ठीक है। इस तरीके से आ गया। हम इसको इक्वेशन थ्री मान लेते हैं और इसको इक्वेशन फोर मान लेते हैं। अब देखो एलिमिनेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन चेंज होता है, ये प्लस का है तो यहाँ माइनस, ये प्लस का है तो ये भी माइनस, ये प्लस का है तो ये भी माइनस। अब इन्हें करते हैं हम सब्ट्रैक्ट। <coughs> कैसे होंगे, छह में से छह गया जीरो। अब देखो ये प्लस का है और ये माइनस का है, ठीक है। इस वाले साइन से हमें कोई मतलब नहीं है, अब इस वाले से मतलब है। प्लस माइनस माइनस क्या हो जाएगा, यहाँ वाई बचेगा और इक्वल्स टू, देखो प्लस माइनस माइनस ये भी होगा, छत्तीस में से अट्ठाईस जाएंगे तो कितना बचेगा, आठ, ठीक है। तो y इक्वल्स टू क्या आ गया, आठ आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, putting Y equals to eight in equation देखो आप चार तीन दो एक कोई सी भी इक्वेशन में रख सकते हो। चलो इसमें रखते हैं पहली वाली में इक्वेशन वन, वन में रखते हैं तो क्या आएगा, पहले इक्वेशन को लिख देते हैं two x plus three y equals to twelve, और यहाँ पर देखिए टू इंटू एक्स तो एक्स रहेगा प्लस थ्री इंटू वाई की जगह पर क्या आ जाएगा, एट आ जाएगा, यहाँ पर मैंने पुट किया है यहाँ पर इक्वल्स टू ट्वेल्व, ठीक है। और टू एक्स प्लस तीन अट्ठे चौबीस बराबर बारह, समझ में आ रहा होगा आपको, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, इसको शिफ्टिंग करता हूं इसकी, टू एक्स इक्वल्स टू बारह माइनस चौबीस, ठीक है। फिर टू एक्स इक्वल्स टू कितना आ गया, माइनस बारह आ गया ये, ठीक है। घटाएंगे इसको तो दो से इसे डिवाइड करोगे तो x इक्वल्स टू क्या आ जाएगा हमारे पास, माइनस टू, ठीक है, सॉरी माइनस सिक्स आ जाएगा, ठीक है, माइनस सिक्स, क्योंकि दो छिक बारह होता है। तो देखिए यहाँ पर x की वैल्यू भी आ गई, y की वैल्यू एट है और x की वैल्यू माइनस माइनस सिक्स है, ठीक है। तो इस तरीके से आंसर आएंगे आपके फटाफट, ठीक है। तो आंसर चेक करते हैं एक बार इसका, माइनस सिक्स और हमारा ये आ गया y बराबर एट। बहुत ही अच्छा है भाई, देखो आंसर बिल्कुल करेक्ट करेक्ट और एक्यूरेट आया है। और वीडियो को लाइक मत, सॉरी यार <laughs> वीडियो को लाइक कर देना यार। और क्या करना है आपको, मैं आपको एक क्वेश्चन और देता हूं इसी के बिहाफ पर, बिल्कुल ही आपको क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए मैं आपको क्वेश्चन देता हूं यहाँ पर, four x plus three y equals to three और three x plus two y equals to six, ठीक है। इस तरीके से है सवाल, इसको सॉल्व करो और इसका आंसर बताओ फटाफट कमेंट बॉक्स में, फटाफट सॉल्व करो अगर ये समझ में आ गया है तो। बिल्कुल सेम है, हिंट ऐसा ही लेना है आपको। वीडियो को लाइक कर देना और क्या सब्सक्राइब कर देना यार, चैनल को शेयर करो स्टूडेंट्स में, और ज़्यादा से ज़्यादा मैं तो चाहता हूँ बच्चों का SOSE में सिलेक्शन हो और आप सक्सेसफुल बनो यार। दिल्ली गवर्नमेंट बहुत हेल्प कर रही है हमारी, thank you for Delhi government. And अब सॉल्व करते हैं हम आगे का, ठीक है। Thank you, जय हिंद, जय भारत।